हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कि SIP को कैसे calculate किया जाता है, SIP की return को आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपको पाँच साल दस साल के बाद कितनी return मिल सकती है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको प्ले स्टोर के ऊपर आना है, तो यहाँ से आप एक ऐप डाउनलोड कर लेंगे जिसका नाम है SIP calculator. जैसे ही आप SIP calculator download करेंगे तो यहाँ पे ये ऐप है SIP calculator की, जो मैंने यहाँ पे साइन कर दी है। तो यहाँ पे आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे, जैसे कि मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है। तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन कर लेने के बाद आपके सामने SIP calculator का ये इंटरफेस शो होगा, जो कि अभी ओपन हो रही है। ओपन होने के बाद ये आपके सामने शो होगा। यहाँ पे शुरू में लिखा हुआ है SIP और यहाँ पे वन टाइम लिखा हुआ है। SIP का मतलब ये है कि आप कितने, जैसे पाँच साल के लिए या दस साल के लिए आप मंथली SIP करते हैं तो यहाँ पे SIP के ऊपर क्लिक कर देंगे। यदि आप एक टाइम ही SIP करते हैं लॉन्ग टर्म के लिए तो यहाँ पे आप वन टाइम चूज कर लेंगे। यहाँ पे एक टाइम चूज करना पड़ेगा। यदि आप मंथली करना चाहते हैं तो यहाँ से SIP के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे मैं मान के चलता हूँ यहाँ पे पाँच हज़ार पहले से पुट है, मैं मान के चलता हूँ कि मैं हज़ार रुपये महीने की SIP मंथली करता हूँ। हज़ार रुपये कोई बड़ी बात नहीं है, आप हर महीने हज़ार रुपये SIP से शुरू कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से पंद्रह परसेंट ले लेता हूँ और मैं मान के चलता हूँ कि मैं यहाँ से SIP टर्नओवर यहाँ से बीस साल ले लेता हूँ। तो जैसे ही मैं बीस सेलेक्ट कर लेता हूँ तो यहाँ पे SIP टर्नओवर आपको बीस सेलेक्ट कर लेना है, ट्वेंटी ईयर्स। जैसे ही आप calculate करेंगे तो कैलकुलेटर के बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आप इन्वेस्ट यहाँ पे दिखा दिएगा कि आप इन्वेस्टमेंट अमाउंट दो लाख चालीस हज़ार रुपये पे करेंगे और आपको एस्टिमेट ग्रोथ होगा पंद्रह लाख सोलह हज़ार रुपये। इस तरह से यदि आप लॉन्ग टर्म के लिए, यदि आप तीस साल के लिए या फोर्टी ईयर के लिए आप SIP के अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो आपको तीन लाख तीन करोड़ चौदह लाख रुपए एस्टिमेट ग्रोथ हो जाएगा। यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। यहाँ से आपको एक टाइम भी SIP monthly SIP भी कर सकते हैं या फिर आप वन टाइम SIP भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैंने SIP मंथली हज़ार रुपये की बता दी, यहाँ से आप वन टाइम SIP भी कर सकते हैं। जैसे मैं एक लाख रुपए की वन टाइम SIP कर देता हूँ, इसको मैं फोर्टी साल के लिए कर देता हूँ, तो आप यहाँ से calculate करोगे तो दो करोड़ अड़सठ लाख रुपए आपको चालीस साल बाद मिल जाएंगे। ये छोटी सी अमाउंट इतनी बड़ी SIP में कन्वर्ट हो जाती है। इस तरह से आप SIP के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सौ भी हो जाएगा। यदि आप इन्वेस्ट करते हैं एक लाख रुपए तो आपको दो करोड़ छियासठ लाख रुपए का प्रॉफिट हो जाएगा। ये आपकी टोटल अमाउंट हो जाएगी। इस तरह से आप यहाँ से आने के बाद यहाँ से एस्टिमेट ग्रोथ भी देख सकते हैं। ये आपको जो मैंने बताया है कि तीन दो करोड़ अड़सठ दो करोड़ अड़सठ लाख रुपए आपको मिलेंगे। यहाँ से आपको यदि ज़्यादा जनरेट होता है, ज़्यादा एस्टिमेट ग्रोथ होता तो यहाँ से आपको बीस करोड़ रुपए भी मिल सकते हैं। इस तरह से SIP के अंदर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो आप अच्छे एक रिटायरमेंट के ऊपर आप अच्छी खासा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको जैसे बैंक एफडी के अंदर आपको तेरह लाख तिरसठ हज़ार रुपये मिलेंगे। यदि आप लो रिस्क के अंदर फंड के अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो आपको ये अमाउंट मिलेगी। यदि आप मिड रिस्क करते हैं तो आपको ये अमाउंट मिलेगी। यदि आपका हाई रिस्क फंड है और आप ज़्यादा रिटर्न चाहते हैं तो आपको यहाँ से एस्टिमेट ज़्यादा प्रॉफिट होने के चांस होते हैं। यहाँ से आपको प्रॉफिट दिखा रखा है बीस करोड़ अड़तालीस लाख। इस तरह से आप इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। मैं आपको बता देता हूँ कि SIP क्या होती है। यहाँ से आपको SIP का मतलब है कि a form of investment where are you fund manage by an expert, यानी system investing fund, system investing fund. यहाँ से आप एक सिस्टम के अकॉर्डिंग फंड को इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट फंड के द्वारा आप SIP कर सकते हैं। यहाँ से मैंने SIP बता दिया कि आप SIP angels broking से कर सकते हैं, आप SIP ग्रो ऐप से कर सकते हैं, आप SIP किसी और ऐप से भी कर सकते हैं। इस तरह से आप SIP के अंदर मंथली हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप दो हज़ार रुपये कर सकते हैं। यहाँ से मैंने चालीस ईयर किया है, यहाँ से आप पाँच साल के लिए SIP कर सकते हैं या फिर टेन ईयर के लिए भी SIP कर सकते हैं। तो अदर कैलकुलेटर भी आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। जैसे मैंने SIP के ऊपर बता दिया कि SIP को कैसे calculate किया जाता है, कैसे प्रॉफिट होता है। यदि आप SIP में इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं तो मैं आपको एक एडवाइस दूंगा कि आप लॉन्ग टर्म के लिए ही SIP के अंदर इन्वेस्ट करें, क्योंकि लॉन्ग टाइम ही आपको प्रॉफिट होगा। यदि आप शॉर्ट टाइम के लिए एक दो साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इससे आपको कोई प्रॉफिट नहीं होने वाला है। तो यहाँ पे अदर कैलकुलेटर के बाद यहाँ से आप एफडी को भी calculate कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप पाँच हज़ार रुपये महीने इन्वेस्ट करते हैं तो आपको इंटरेस्ट पर ईयर छः परसेंट की मिलती है, तो पाँच साल के बाद आपको कितना अमाउंट मिलेगा, तो आपको छः हज़ार रुपये मिलेगा। जैसे मैंने यहाँ पे अमाउंट बहुत कम डाले, तो जैसे मैं यहाँ पे आपको एक लाख रुपये की एफडी करवा देते हो तो आप पाँच साल के तो आपको कितना मिलेगा, एक लाख चौंतीस हज़ार रुपये। इस तरह से आपको एफडी के अंदर calculate कर सकते हैं। इसी तरह से आरडी के अंदर भी आप calculate कर सकते हैं। आरडी का मतलब ये होगा रिकरिंग डिपॉजिटिंग, यानी आप कुछ पैसा कुछ टाइम बाद जैसे जमा करते हैं, आप एफडी के रूप में ना जमा करके थोड़ा थोड़ा पैसा बैंक के अंदर जमा करते हैं। जैसे पाँच हज़ार रुपये आप मंथली बैंक के अंदर जमा करते हैं तो पाँच साल के बाद तीन लाख इक्यावन हज़ार रुपये हो जाएगा। इस तरह से आप लोन या ईएमआई को calculate कर सकते हैं। यदि आपने एक लाख रुपए लोन लिया है छः परसेंट के हिसाब से, तो आप यहाँ से calculate कर सकते हैं पाँच साल की आपकी ईएमआई कितनी बनेगी। यहाँ पे ईएमआई का ऑप्शन है उन्नीस सौ छप्पन रुपये बनेगी। जैसे बैंक का रेट थोड़ा सा ज़्यादा होता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से आपको ग्यारह परसेंट या बारह परसेंट ले सकते हैं। जैसे बारह परसेंट के हिसाब से आप एक लाख रुपये लेते हैं दो साल के, तो आप यहाँ से फोर सेवन ज़ीरो सेवन आपको ईएमआई पे करना पड़ेगी, तो आपका टोटल इंटरेस्ट बारह हज़ार नौ सौ छिहत्तर बनेगा। इस तरह से आप यहाँ से ईएमआई भी चेक कर सकते हैं। आप पीएफ भी calculate कर सकते हैं कि आपका पीएफ कितना बन रहा है, तो आप यहाँ से पीएफ भी बहुत ही आसानी से चेक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप एक लाख पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हैं तो दो लाख इकहत्तर हज़ार दो सौ तेरह आपको मिल जाएगा। इसके इंटरेस्ट अपने अकॉर्डिंग अलग अलग हो सकती है, आपसे आप इंटरेस्ट अलग अलग लगा सकते हैं। तो यहाँ से S I P with inflation, यदि कोई इन्फ्लेशन होता है SIP के अंदर तो यहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं कि आपको कितना return मिल सकता है। जैसे यहाँ पे पाँच परसेंट इन्फ्लेशन छः रेट है तो यहाँ से मैं दस कर देता हूँ तो ये थोड़ा सा घट जाएगा।
तो इस तरह से आप जैसे यहाँ पे तीन लाख इकतालीस हज़ार आ गया। इस तरह से आप SIP के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं या फिर F D calculator, R D calculator भी कर सकते हैं। तो इस तरह से एफ डी के अंदर SIP के अंदर इन्वेस्ट करने से आपको, जैसे आप हज़ार रुपये मंथली इन्वेस्ट करते हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए हज़ार रुपये छोटी सी इन्वेस्टमेंट है, लेकिन ये लॉन्ग टर्म के बाद आपको बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट दे सकती है। तो दोस्तों, यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना।